दोस्तों, आज का वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे पास बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि मैं एक ऐसा उपाय बताऊं जिससे कि घर में बरकत रहे, घर में पैसा रुपया आए और घर की जो ज़रूरतें हैं वो बहुत अच्छे से पूरी हो जाएं। कई लोग मेहनत करते हैं, इसके बावजूद उन्हें अच्छे परिणाम नहीं मिल पाते हैं, उनका भाग्य उदय नहीं होता। तो आज इस वीडियो में मैं एक ऐसा उपाय लेके आई हूँ जो आपका भाग्य उदय ज़रूर करेगा और आपकी मेहनत का आपको पूरा परिणाम मिले, आपके जीवन में उन्नति के मार्ग खुलें, इस तरह की बातें आपके साथ हो। इसके लिए आप इस उपाय को ज़रूर करें। ये एक ज्योतिष उपाय है दोस्तों, तो इसे किस तरह से करना है, कब करना है, ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल neeta vikram में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों, ये बताने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में जय माता दी ज़रूर लिखिए। माता रानी हम सबका कल्याण करती हैं, अपना आशीर्वाद हमेशा हमारे ऊपर बना के रखती हैं। साथ ही साथ मेरे जो भाई बहन हमेशा जय माता दी लिखते हैं उन सबको मैं बहुत धन्यवाद देती हूँ। और दोस्तों, अगर आज आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। सब्सक्राइब करने के लिए मेरे वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के इस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दीजिए और इसके बाजू में बनी हुई घंटी के आइकन यानी बेल के निशान को प्रेस करिए, जिससे कि आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और आप मेरे सभी वीडियोस देख पाएँ। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए। आपके विचार जानना मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप अपने विचार ज़रूर मुझे बताइए। चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। घर में पैसे रुपए की ज़रूरत हम सभी को होती है। दैनिक दिनचर्या के साथ ही साथ हमें पैसे का संचय भी करना पड़ता है। जो हमारी धन संपदा है वो हमारे आपातकाल या बुरी परिस्थितियों में हमारे लिए सहारा देती है। और कई बार लोग बहुत मेहनत करते हैं पर ना तो घर की ज़रूरतें पूरी होती हैं और ना ही धन का संचय होता है। इस परिस्थिति में लोग बाग अक्सर बहुत मायूस हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि घर में बरकत नहीं है। बरकत यानी आपके घर में पैसे रुपए का अभाव होने लगता है और आपके घर में जितना आपको धन चाहिए उस घर को चलाने के लिए वो नहीं आ पाता, या किसी कारणवश धन खराब कार्यों में व्यय हो जाता है, धन का संचय नहीं हो पाता। तो इस तरह के घरों में लोग क्या उपाय करें जिससे कि उनके घर में बरकत बनी रहे। कुछ तो साधारण उपाय हैं जो मैं अपने सभी वीडियो में बताती रहती हूँ, जैसे आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और आज मैं आपको जो वीडियो में इस उपाय बता रही हूँ, इस उपाय को करने से यानी आपके जो घर का प्रमुख जो भी इंसान पैसे कमा रहा है वो इस उपाय को ज़रूर करें। इससे उनका भाग्य उदय होगा और उनके जीवन में सफलता आएगी, जिससे कि वो ज़्यादा धन कमा पाएंगे और आपके घर में धन का संचय भी हो पाएगा। तो दोस्तों, उपाय आपको कब करना है, कैसे करना है, चलिए मैं आपको ये डिटेल में बता देती हूँ। ये उपाय दोस्तों आपको भोलेनाथ यानी शिवजी भगवान का उपाय करना है। भोलेनाथ से करी हुई प्रार्थना कभी भी सब असफल नहीं होती है। आपके जीवन में ज़रूर खुशियाँ आएंगी। अगर आपने ये उपाय पूरी श्रद्धा के साथ करा है तो आपके जीवन में भाग्य उदय होने से कोई नहीं रोक सकता। साथ ही साथ दोस्तों मैं ये बता दूं कि आपको अपने जीवन में श्रम हमेशा करना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, केवल उपाय के भरोसे बैठे रहेंगे तो आपको सफलता किस चीज़ में मिलेगी। सफलता पाने के लिए आपको कुछ ना कुछ श्रम तो ज़रूर करना चाहिए। तो जो भी इंसान मेहनत करने के साथ साथ इस उपाय को करेगा उनके जीवन में सफलता या उन्नति या भाग्योदय के मार्ग ज़रूर खुलेंगे। इस उपाय को दोस्तों करना कैसे है ये मैं आपको बताती हूँ। आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए त्रिकोण सफ़ेद रंग का झंडा। त्रिकोण सफ़ेद रंग का झंडा दोस्तों किसी भी पूजा की दुकान पे मिल जाएगा। इसमें कई बार गोटा लगा हुआ भी आता है, सादा झंडा भी आता है। तो आपको जो भी झंडा मिले, आप छोटे साइज़ का ही सही, चाहे इतने बड़े साइज़ का, जिस भी साइज़ का आप झंडा लाना चाहें आप वो ले आएँ। सबसे पहले आपको ये उपाय 40 दिन करना है। तो मैं आपको बता दूं, जब भी आप ये उपाय शुरू करेंगे तब से लेके 40 दिन तक नियमित आपको इस उपाय को करना है। पहले संडे को आप जाएंगे, आपको एक ऐसा मंदिर ढूंढना है जिसके आसपास पीपल का पेड़ हो और वहीं आसपास अगर शिव जी का, जिस पे शिवलिंग पे हम अभिषेक करते हैं वो हो तो बहुत अच्छा है। तो आपको जो पीपल का पेड़ है मंदिर के आसपास या कहीं भी आपके घर के रास्ते में, आप उस पीपल के पेड़ पे ये सफ़ेद झंडा लगा दें। आप इसे चाहें तो पीपल की जड़ पे लगा सकते हैं, ऊपर टहनी पे बांध सकते हैं, जहाँ भी लगाने में आपको आसानी हो आप इस झंडे को ज़रूर लगा दें। पीपल के ऊपर आप इस झंडे को चढ़ा दें संडे के दिन। संडे के दिन इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। अब अगले दिन से आप अपना उपाय करना प्रारंभ करेंगे। इस, इसी तरह रोज़ ये यानी करीब आपको 40 दिन तक, अब आपने सोमवार से ये उपाय शुरू करा है तो यहाँ से आप दिन शुरू करेंगे गिनना। इस दिन से लेके 40 दिन तक आपको रोज़ नियमित मंदिर में जाके शिवजी के ऊपर दूध में शक्कर मिला हुआ ये दूध चढ़ाना है। इसका अभिषेक रोज़ आपको करना है। ऐसा नियमित 40 दिन तक अगर आपने कर लिया दोस्तों तो आपका भाग्य उदय होना या आपके घर में जो पैसा रुपया नहीं है, बरकत नहीं है, ये समस्या ज़रूर दूर हो जाएगी। और इस बीच में जितने भी संडे यानी रविवार के जितने भी दिन आएंगे, संडे यानी रविवार के दिनों पर आपको साथ ही साथ पीपल के ऊपर वो सफ़ेद रंग का झंडा ज़रूर चढ़ाना है। तो ऐसे आपके पास कुल मिला के शायद चार या पाँच रविवार आएंगे इन चालीस दिनों के बीच में। तो हर रविवार को आपको पीपल पे सफ़ेद झंडा चढ़ाना है और नियमित रूप से हर दिन, यानी आपको किसी भी दिन गैप नहीं करना है। सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र सारे दिन अब आपको जाकर 40 दिनों तक नियमित आपको शिव भगवान के ऊपर दूध में शक्कर डाल के चढ़ाना है। तो इस उपाय को करने की मैंने आपको विधि बता दी है, समय बता दिया है और आप आप इस उपाय को ज़रूर करिए। इसे करने से आपका भाग्य उदय होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। साथ ही साथ दोस्तों कई सारे लोग मुझसे सवाल करेंगे कि अगर ये उपाय किसी कारणवश वो नहीं कर पा रहे हैं, छूट गया है, तो दोस्तों इसमें आपको रूटीन बनाने की बिल्कुल ज़रूरत है। ये उपाय ऐसे ही है, इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, यानी मेरे पास इस उपाय का और कोई विकल्प नहीं है।
तो इस उपाय को आप इसी ढंग से करेंगे, पर अगर किसी कारणवश कुछ हुआ और आप उपाय बीच में छोड़ दिए, यानी आपने करीबन दस दिन पानी जल चढ़ाया या दूध चढ़ाया, शक्कर मिला, उसके बाद आप ग्यारहवें दिन आप नहीं जा पाए तो ये अब आपका उपाय क्या हो गया है, बीच में खंडित हो गया है। जब भी दोस्तों हम कोई उपाय करते हैं उसके बीच में कभी ना कभी विघ्न बाधा आ जाती है, तो आप इसे भगवान की मर्ज़ी मानिए या जो मानिए, पर अब आपका उपाय बीच में खंडित हो जाता है। तो खंडित हो जाता है तो आपको इस उपाय को दोबारा शुरू करना पड़ेगा, फिर वही आपको एक से लेके चालीस तक फिर पूरा ही उपाय करना पड़ेगा। आप इसे बीच में छोड़ने के बाद ऐसा नहीं है कि आपने दस के बाद एक दिन नहीं गए फिर आप अगले दिन चले गए तो फिर ग्यारह गिन लें, ऐसा नहीं है। अगर बीच में आपका उपाय खंडित हो गया है तो आप करीबन दस दिन कुछ भी मत करिए, दोबारा शुरू मत करिए, थोड़ा गैप दीजिए। उस दस दिन के बाद फिर से जब संडे आएगा फिर आप इस उपाय को शुरू करिए, फिर कंटिन्यूस दोस्तों चालीस दिन तक करना है। कोई भी उपाय करना दोस्तों मुश्किल ज़रूर होता है, पर इसका फल या परिणाम ज़रूर आपको मिलेगा अगर आपने अपनी पूरी इच्छा शक्ति के साथ, आप बस यहाँ पे बहाने मत बनाइए कि आप सुबह मंदिर नहीं जा सकते, आप सुबह जल्दी उठिए, जो भी आपके काम है जल्दी करिए, नहाइए, सिर्फ मंदिर जाके आपको दूध में शक्कर मिला हुआ चढ़ाना है शिव जी के ऊपर। इतना सा काम आपने अगर चालीस दिन तक कर लिया और वो सफ़ेद झंडा अगर आपने पीपल पे लगा लिया तो आपके जीवन में आने वाली कई सारी मुसीबतें दूर हो जाएंगी, घर में बरकत ज़रूर बनी रहेगी। ये मैं आपको बिल्कुल बिल्कुल बोल रही हूँ। आप बस इस उपाय को अगर करेंगे तो आपके घर में बरकत या पैसे रुपए से सब कर रहे हैं, आप जॉब ढूंढ रहे हैं या आप जो भी काम कर रहे हैं, मन लगा के अपना काम करिए, ज़रूर भगवान आपको उसमें सौ फीसदी बरकत ज़रूर देंगे। आपकी जो आमदनी है उससे आपके घर के खर्चे अच्छे से पूरे होने लगेंगे। बेसिकली ये उपाय आपके घर में बरकत यानी पैसे रुपए का जो संचय नहीं हो रहा है उस परेशानी को ज़रूर दूर कर देगा। साथ ही साथ दोस्तों मैंने कई सारे अपने वीडियोस में बहुत उपाय बताती रहती हूँ, जिसमें कि धन का या लक्ष्मी का संचय कैसे हो, नियमित जो आपकी दिनचर्या है उसमें आप उन्हें फॉलो करने की ज़रूर कोशिश करें। जैसे कि शाम के वक्त लक्ष्मी किन चीज़ों से अप्रसन्न हो जाती हैं, घर को गंदा मत रखिए, घर में पुरानी चीज़ें जमा करके मत रखिए, सामान को अव्यवस्थित मत छोड़िए। जो भी आपके घर में खाने पीने का शाम का समय है उस समय पे सफ़ेद चीज़ों को, अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है लक्ष्मी को लेके, तो जो जो नॉर्मल रूटीन की बातें हैं आप उन्हें भी फॉलो करिए। साथ साथ इस उपाय को करेंगे दोस्तों तो ज़रूर आपके घर में जो भी धन या रुपए से संबंधित दिक्कतें हैं वो दूर होंगी। अपनी पत्नी का सम्मान करिए, आपके जीवन की दिनचर्या है आप उसे ज़्यादातर अच्छा रखने का प्रयत्न करें। ये उपाय करिए दोस्तों, बरकत के लिए बहुत ही आ, घर में बरकत बनाए रखने के लिए, धन पैसे का संचय करने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। मैं समझ सकती हूँ थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, कई सारे लोगों के अब सवाल आने वाले हैं। तो दोस्तों इस उपाय में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, अगर इसके बाद कोई और उपाय है तो वो मैं आपको अलग से बताऊंगी, पर इस उपाय को करने का जो तरीका मैंने आपको बताया है वो आपको एज it is he follow करना पड़ेगा।
पीपल का पेड़ में झंडा चढ़ाना ज़रूरी है। हर संडे को चढ़ाना है, संडे यानी रविवार को, और सोमवार से दिन गिन के, सोमवार से आपके दिन की काउंटिंग शुरू होगी, सोमवार से लेके दिन गिन के 40 दिन तक नियमित दूध और शक्कर शिव जी पे ज़रूर चढ़ाइए। आपके घर में आने वाली पैसे रुपए की हर समस्या, भाग्य से संबंधित जो भी आपका दुर्भाग्य चल रहा है ख़त्म हो जाएगा। भोलेनाथ खुद आपको इस चीज़ का आशीर्वाद देंगे। शिवजी महाराज या शंकर भगवान, उनकी कृपा ज़रूर आप पे बनी रहेगी। तो दोस्तों आज का ये वीडियो बरकत आपके घर की बढ़ाने का वीडियो यहीं पे मैं ख़त्म करने वाली हूँ। तो दोस्तों आप ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिए। उपाय है दोस्तों, उपाय को ज़रूर करिए। और दोस्तों मेरे सभी वीडियो देखने के लिए कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट देखिए, जहाँ पे मैं आपके साथ लिंक शेयर करूँगी जिससे कि आप मेरे सभी वीडियोस देख पाएँ। Thanks for watching my video friends. इसी तरह अपने घर में खूब खुशी, सुख और समृद्धि के साथ रहिए। अगली बार फिर आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।